वैसे तो Jeetendra को south की रीमेक फ़िल्मों का किंग कहा जाता है, क्योंकि Jeetendra bollywood के ऐसे अभिनेता रहे जिन्हें south के निर्माता निर्देशकों ने अपनी फ़िल्मों में सबसे ज़्यादा बार मौका दिया। लेकिन Jeetendra की कुछ फ़िल्में ऐसी भी हैं जो पहले हिंदी में बनी और हिट हुई और बाद में उन्हें south के निर्माता निर्देशकों ने tamil, telgu, malyalam भाषाओं में रीमेक किया। आज हम आपके लिए लाए हैं Jeetendra की ऐसी ही दस फ़िल्मों की जानकारी जिन्हें south में रीमेक किया गया। इस video में दी गई सभी जानकारी इंटरनेट आधारित जानकारी है, जिसका 100 प्रतिशत सही होने का हम दावा नहीं करते हैं। साल उन्नीस सौ उनहत्तर में आई हिंदी फ़िल्म दो भाई। हिंदी भाषा में बनी यह Jeetendra की पहली फ़िल्म थी जिसे south के निर्माताओं के द्वारा तमिल भाषा में जस्टिस विश्वनाथ के नाम से तथा तेलुगु में नेनू मनीषी ने नाम से 1971 में रीमेक कर बनाया गया। साल 1973 में आई Jeetendra, अमिताभ बच्चन, हेमा मालिनी अभिनीत फ़िल्म गहरी चाल। यह bollywood की एकमात्र फ़िल्म है जिसमें अमिताभ बच्चन और Jeetendra एक साथ नज़र आए। यह एक आश्चर्य की बात है कि दोनों की ये जोड़ी इतने लंबे कैरियर के बावजूद फिर कभी दोबारा नज़र नहीं आई। बहरहाल बात करते हैं इस फ़िल्म के south remake के बारे में। 1975 में तमिल भाषा की वेरा नेंजाम के नाम से फ़िल्म आई। यह फ़िल्म Jeetendra की फ़िल्म गहरी चाल का रीमेक थी। यह दूसरा अवसर था जब south के निर्माताओं ने Jeetendra की फ़िल्म को रीमेक किया। गहरी चाल फ़िल्म के जब एलपी रिकॉर्ड्स रिलीज़ किए गए थे तो उस पर Jeetendra और हेमा मालिनी की फ़ोटो थी। अमिताभ बच्चन को उस वक्त इतना महत्व नहीं दिया गया था। Jeetendra की फ़िल्म अपनापन रिलीज़ हुई थी 1977 में। यह फ़िल्म Jeetendra के करियर की बेहद सफल फ़िल्मों में गिनी जाती है। फ़िल्म को 1981 में तेलुगु भाषा में इलल्लू के नाम से रीमेक कर बनाया गया था। तेलुगु भाषा में बनी फ़िल्म इलल्लू में मुख्य भूमिका में नज़र आए थे श्रीदेवी और शोभन बाबू। 1978 में Jeetendra राजकुमार अभिनीत फ़िल्म आई कर्मयोगी। इस फ़िल्म को उन्नीस सौ बयासी में तेलुगु भाषा में निपत्तो चेलगातम के नाम से रीमेक कर बनाया गया था। उन्नीस सौ उन्यासी में आतिश नाम से Jeetendra की फ़िल्म आई, जिसमें Jeetendra के साथ नज़र आई थी नीतू सिंह। इस फ़िल्म को पहले दौलत का नशा नाम से बनाया जाना था, बाद में अज्ञात कारणों से इसका नाम बदलकर आतिश रखा गया। उन्नीस सौ चौरानवे में इसी नाम से हिंदी फ़िल्म बनी, जिसमें संजय दत्त, रवीना टंडन, करिश्मा कपूर मुख्य भूमिका में नज़र आए। साल 1980 में देवडू चीना कोडुकू नाम से तेलुगु फ़िल्म बनी। यह फ़िल्म रीमेक थी उन्नीस सौ उन्यासी में आई Jeetendra की फ़िल्म आतिश का। उन्नीस सौ उन्यासी में आई Jeetendra की फ़िल्म खानदान। यह फ़िल्म 1981 में तेलुगु भाषा में जीवता रत्नम के नाम से रीमेक की गई थी। 1980 में आई Jeetendra रीना राय की फ़िल्म आशा।
यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त हिट रही थी। जे ओम प्रकाश के निर्देशन में बनी इस फिल्म को तेलुगु, तमिल और बंगाली भाषा में रीमेक कर बनाया गया। सबसे पहले 1980 में यह फिल्म बनी बंगाली भाषा में मंदिरा के नाम से। उसके बाद उन्नीस सौ बयासी में इस फिल्म को तेलुगु भाषा में रीमेक किया गया, जिसे डायरेक्ट किया था प्रसिद्ध निर्देशक टी रामाराव ने। तेलुगु भाषा में बनी इस फिल्म में मुख्य भूमिकाओं में नजर आए थे एन टी रामाराव, श्रीदेवी और जयसुधा। उन्नीस सौ तिरासी में इसे तमिल भाषा में सुमंगली नाम से बनाया गया। हिंदी फिल्म आशा के अननोन फैक्ट्स पर हमारे चैनल पर वीडियो उपलब्ध है। यदि जानना चाहते हैं तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उन्नीस सौ छियासी में आई Jeetendra, मिथुन, रेखा, मंदाकिनी की फिल्म जाल। यह फिल्म मुख्य रूप से Jeetendra की नहीं बल्कि मिथुन चक्रवर्ती की फिल्म थी, जिसे उन्नीस सौ सत्तासी में किराएदाता नाम से तेलुगु भाषा में बनाया गया था। तेलुगु भाषा की इस फिल्म में मुख्य भूमिका में नजर आए थे south के सुपरस्टार नागार्जुन। उन्नीस सौ सत्तासी में आई Jeetendra शत्रुघ्न सिन्हा की सुपरहिट फिल्म खुदगर्ज। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफल रही थी। इस फिल्म से राकेश रोशन को भी एज ए डायरेक्टर पहचान मिली थी। इस फिल्म को उन्नीस सौ अट्ठासी में तेलुगु भाषा में प्राणा स्नेही तुलु के नाम से रीमेक किया गया। उन्नीस सौ बानवे में इसे तमिल भाषा में अन्ना मलाई के नाम से रीमेक किया गया। उन्नीस सौ सत्तासी में ही फिल्म आई थी सिंदूर। इस फिल्म में मुख्य भूमिका में नजर आए थे शशि कपूर, जयाप्रदा, गोविंदा, नीलम, Jeetendra और ऋषि कपूर इसमें गेस्ट अपीयरेंस में नजर आए थे। हालांकि यह फिल्म रीमेक थी उन्नीस सौ चौरासी में आई तमिल फिल्म उन्नई नाम संथिथे का। उन्नीस सौ सत्तासी में आई फिल्म सिंदूर को तेलुगु में रीमेक किया गया था सुमंगल के नाम से। इस फिल्म में अभिनेता के तौर पर कृष्णम राजू को लिया गया था, जबकि अभिनेत्री के तौर पर सिंदूर की अभिनेत्री जयाप्रदा को ही तेलुगु मूवी में भी लिया गया। Jeetendra की रीमेक फिल्मों पर यदि हमारी ये पेशकश पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। Jeetendra शत्रुघ्न सिन्हा की फिल्म खुदगर्ज के अननोन फैक्ट्स पर हमारे चैनल पर वीडियो उपलब्ध है, जिसका लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।